असर छोड़ जाऊंगा, इस तरह आशिकी का असर छोड़ जा।
बॉलीवुड एक्टर सनी देओल अपने दमदार अभिनय की वजह से जाने जाते हैं। सनी देओल ने फिल्म बेताब से बॉलीवुड में एंट्री करी थी। ये फिल्म पाँच अगस्त उन्नीस सौ तिरासी को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी। इस फिल्म में उनके साथ अमृता सिंह ने लीड रोल प्ले किया था। बता दें कि सनी देओल अपने डायलॉग की वजह से आज भी लोगों के दिलों में जगह बनाए हुए हैं। फिल्म गदर और बॉर्डर में तो उन्होंने एक से बढ़कर एक डायलॉग दिए। वहीं दामिनी और घायल जैसी फिल्मों में उन्होंने दमदार अभिनय से लोगों का दिल जीत लिया था। बता दें कि सनी देओल की फिल्म की शूटिंग के दौरान उनकी फ्रेंडशिप अमृता सिंह से हुई, जो कि धीरे धीरे प्यार में बदलने लगी। उनकी नजदीकियां इतनी बढ़ गई कि अमृता सिंह सनी देओल से शादी करना चाहती थी। तब सन्नी पाजी ने उनको बताया कि वे पहले से ही शादीशुदा हैं, जिसके बाद अमृता सिंह ने उनके साथ दूरी बना ली और फिर किसी भी फिल्म में एक साथ काम नहीं किया। जिसके बाद सनी देओल का नाम डिम्पल कपाटिया से जुड़ने लगा। सनी देओल इतना ज्यादा डिम्पल कपाटिया के घर जाने लगे कि Twinkle खन्ना उनको पापा कहने लगी थी। डिम्पल ने सनी देओल से शादी की बात की, लेकिन सनी देओल ने यहाँ भी कह दिया था कि वे शादीशुदा हैं और इन दोनों के बीच भी दूरियां बनने लगी और दोनों अलग हो गए। जिसके बाद मीनाक्षी शेषाद्री का नाम सनी देओल के साथ जुड़ने लगा। उसके बाद मीनाक्षी शेषाद्री ने भी सनी देओल से शादी करने के लिए कहा तो उन्होंने भी उससे दूरी बना ली। सनी देओल के साथ खूबसूरत अभिनेत्री रवीना टंडन का नाम जुड़ा और इन दोनों ने एक दूसरे को डेट करना शुरू कर दिया। हालांकि जब रवीना ने सनी देओल से शादी करने के लिए कहा तो सनी देओल ने उनसे भी दूरी बना ली। इतनी सारी अभिनेत्रियों को डेट करने के बाद भी सनी देओल अपनी बीवी के पास ही गए। इसके अलावा सनी देओल के वर्क फ्रंट की बात करें तो सनी देओल बहुत ही जल्द gadar 2 में दिखाई देने वाले हैं और ये फिल्म ग्यारह अगस्त दो हज़ार तेईस को सिनेमाघरों में रिलीज होगी। लेकिन इससे पहले सनी देओल गदर एक प्रेम कथा में दोबारा से नजर आने वाले हैं और यह फिल्म नौ जून को सिनेमाघरों में रिलीज कर दी जाएगी। फिलहाल दोस्तों आपको सनी देओल के अफेयर पर क्या कहना है कमेंट सेक्शन में बताना ना भूलें। बॉलीवुड की खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें।
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.